तो हेलो एवरीवन, जैसा कि मैंने बोला था कि मैं टेन चैप्टर का स्टार्ट करूँगा ट्रिगो चैप्टर, ठीक है? तो मैं स्टार्ट करता हूँ बिना टाइम वेस्ट करे, ठीक है? और एग्ज़ाम आ रहे तो मैं दोस्त के लिए बना रहा था, सोच रहा था कि मैं बना दूँ वीडियो और यूट्यूब पे ही डाल दूँ, चला गया तो चला गया, अदरवाइज इट्स ओके, समझ में आ जाएगा लोगों को, ठीक है? तो मैं एक एक क्वेश्चन कवर करूँगा, बिना टाइम वेस्ट करते स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, चैप्टर एट है, आपको पता ही होगा, Exercise 8.1. 8.1 के लिए क्या इंपॉर्टेंट है वो मैं बताऊँगा, ट्रिग्नोमेट्री, ठीक है? स्टार्ट करते हैं। जैसे मैं मान लूँ कि तुम्हें आपको कुछ नहीं आता, मींस आपको जीरो से स्टार्ट कर रहा हूँ, मुझे नहीं पता आपको कितना आता है नहीं आता, मैं स्टार्ट जीरो से करूँगा। जिसको नहीं समझ में आता उसको भी आ जाएगा, जिसको आता है उसके लिए तो बहुत अच्छी बात है, उसको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ओके, ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री का मतलब क्या होता है? ट्रिगो माइनस तीन, तीन एंगल, एंगल का मेजरमेंट, यानी तीन एंगलों का मेजरमेंट को हम ट्रिग्नोमेट्री कहते हैं, ठीक है? पहले जान लो ट्रिग्नोमेट्री का मतलब क्या होता है, तीन एंगल का मेजरमेंट, ठीक है? तीन एंगल कौन से होते हैं? तीन एंगल किसमें होते हैं? ट्रायंगल में होते हैं ना। जैसे कि मैंने कुछ चीजें बना रखी है, मैं बना नहीं सकता वैसे वीडियो, लिख नहीं सकता यहाँ पे, आ, वो मैं अभी लिखूँगा तब पता चलेगा, ठीक है? ये तीन एंगल हो गया, ये तीन एंगल का मेजरमेंट नहीं है, तीन साइड किसमें होती है? ट्रायंगल में, ठीक है? और सबसे नीचे क्या होता है? बेस। और जहाँ पे ये लाइन होती है उसे परपेंडिकुलर कहा जाता है, पी मीन्स परपेंडिकुलर, ठीक है? स्पेलिंग नहीं लिखा, परपेंडिकुलर यू ए आर, और बेस हो गया ये, ठीक है? ये हाइपोटेनस हो गया। हाइपोटेनस का मतलब कोई भी एक नाम दे दिया, ए बी सी दे दिया, पी क्यू आर दे दो, ए ए जेड वाई एक्स दे दो, कुछ भी दे दो। ट्रायंगल की तीन साइड के नाम से मतलब नहीं होता, तीन साइड होते हैं, पता है। ये ये वाला 90 डिग्री, 90 डिग्री जरूरी नहीं होगा, लेकिन जो स्ट्रेट लाइन होगा ना खड़ा किसी लाइन के ऊपर, उसे 90 डिग्री कहते हैं, ओके? ये होता है। और कभी परपेंडिकुलर के सामने वाला साइड ऑलवेज हाइपोटेनस होगा। अगर तुम्हें नहीं पता हाइपोटेनस कौन सी साइड होती है तो इसके सामने वाली साइड ऑलवेज हाइपोटेनस होती है, ओके? कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं, ठीक है। फिर 90 डिग्री क्या होता है? 90 डिग्री एक एंगल हो गया, ठीक है। बाकी तीन एंगल, तीनों का एंगल का सम कितना होता है? 180, ठीक है। एक 90 हो गया तो बाकी बचे 90, 90 में से आधा आधा, यानी ये 45, ये 45 का, ठीक है। ये जनरल बेसिक के लिए। अब मैं कुछ चीजें बता दूं, ये इसमें ना तीन फॉर्मूले यूज होंगे 8.1 एक्सरसाइज में। अभी हमें पहले 8.1 एक्सरसाइज करना है, इसलिए बता रहा हूँ। इसमें क्या होता है, देखो H is square is equal to P square plus B square. ये क्या है? ये पाइथन पाइथागोरस एक थ्योरम है, मैं डिटेल में नहीं बताऊँगा, लेकिन पाइथागोरस थे, उन्होंने एक थ्योरम बताया था, hypotenuse square is equal to P square plus B square, ठीक है। इनके तीन फॉर्मूले हैं, एक दो तीन। हाइपोटेनस जब भी निकालेंगे तो ये दोनों प्लस में ऐड होंगे, और बाकी जब भी हम पी निकाले या बी निकाले ऑलवेज ये माइनस में फॉर्मूला लगेगा, ठीक है, समझ में आ गया। और हाँ, ये मान लो आगे जाके ऐसा होगा, एच इज इक्वल टू ये स्क्वायर इधर जाता है ना तो ऑलवेज रूट में आता है, स्क्वायर इधर गया तो रूट में, और P square plus B square same रह जाएगा, समझ में आई। तो कभी भी आगे कंफ्यूज मत होना, ये चीज अभी आएगा तो, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। ज्यादा डिटेल में चाहिए तो मैं पर्सनली भी वीडियो दे दूँगा अगर समझ में ना आए तो लाइव में, ठीक है। अब चीजों पे चलते हैं, जैसे ट्रिग्नोमेट्री है। ट्रिग्नोमेट्री में कुछ चीजें होती है, sine, cos, tan, cosec, sec, cot. अब बोलोगे ये चीज क्या होती है, कुछ पल्ले ही नहीं पड़ता। देखो यार, एक सर्कल है, इसको यूँ कट कर दिया, इसको बोलते हैं थीटा।
Sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta, cot theta. किसी का पेट काट दिया भाई, बॉल बना दिया, सिंपल सी बात है, थीटा कहलाता है, ठीक है। इतना कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। ये पाइथागोरस याद रखना, 8.1 में बहुत काम आएगा, आने वाले टाइम में बहुत काम आएगा, ठीक है। बेसिक चीजें कॉन्सेप्ट क्लियर हुई। अब बताओ ये छह चीजें हैं जो हमारा बहुत दिमाग खराब करती है, थीटा पीटा बीटा, लोग पता नहीं क्या क्या बोलते रहते हैं, कुछ सोचने की बात नहीं है। तीन है, तीनों को यहाँ लिख दिया, इनका रिवर्स बाकी के तीन होते हैं, इनके सामने तीन ही तो लिख दिया है। अब देखो ये कैसे रिवर्स होते हैं, कुछ चीजें होती है, ये है ना पी एच बी, ये क्या है, वो लोग बोलते हैं ऐसे रटो, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, यानी पी पी बी पाकिस्तान भूखा प्यासा, P P P B P, ठीक है, यानी पी बी पी और हिंदुस्तान हरा भरा, यानी सबका फर्स्ट वर्ड। और इसको बोलते हैं ना ऐसे कर लो और इसको रट लो, यानी P upon H, B upon H, P upon. अरे भैया इतना ताम झाम क्यों लपेट रहे हो? <laughs> सिम, सिंपल सी बात यार, ऑब्वियस सी बात है, एक ट्रायंगल है, ठीक है, साइन थीटा है, थीटा की जगह ए आई बी आई सी उससे मतलब नहीं होना चाहिए हमें, ठीक है। पी अपॉन एच होता है इसका फॉर्मूला, ठीक है। कॉस का क्या है, बी अपॉन एच हो गया, ठीक है, यानी वही बी अपॉन एच हो गया, यही वाला चीज है। देखो ना, पाकिस्तान भूखा प्यासा, यानी फर्स्ट फर्स्ट वर्ड ले लिया, पी बी पी, हिंदुस्तान हरा भरा, ठीक है। इसका ले एच एच बी, यही आता है ना, हिंदुस्तान का एच, हरा का एच, भरा का बी आ गया। इसको कट कर दिया, ये पहले का पासवर्ड, पासवर्ड मतलब हो गया, क्या बोलते हैं इसको, <laughs> फॉर्मूला हो गया पी अपॉन एच, ठीक है। फिर अगले का फॉर्मूला क्या हो गया, बी अपॉन एच, तीसरे का क्या होगा, पी अपॉन बी, ठीक है। अब पी का मतलब परपेंडिकुलर अभी जस्ट मैंने बताया, बी का मतलब बेस, एच का मतलब हाइपोटेनस। क्लियर हुआ? नहीं हुआ तो वीडियो को दोबारा पीछे करके देखना, ठीक है, आ जाएगा क्लियर, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या बोला, इन तीनों का ऑलवेज इक्वल ये होगा, तो इनका फॉर्मूला लिख दिया, बाकी के तीन को रटने नहीं है। इसका एच अपॉन पी है ना, इसको उल्टा कर दो, मीन्स रिवर्स, रिवर्स, तो वो कॉसेक का फॉर्मूला हो गया। देखा पी अपॉन एच है ना, यहाँ एच ऊपर गया और पी नीचे आ गया, हो गया। सेम कॉस में बी अपॉन एच है, सेक में क्या हो गया, इसमें एच है तो ये एच ऊपर चला गया और बी आ गया, यानी सब रिवर्स रिवर्स रिवर्स। टेन का उल्टा कॉट हो गया। It means इसको दो मिनट में समझोगे तो पूरा समझ में आ जाएगा। साइन का उल्टा क्या होगा, कॉसेक, कॉसेक का उल्टा क्या हो गया, सेक, टेन का क्या हो गया, कॉट हो गया, ठीक है। इतना समझ में आ गया। पाकिस्तान का पी भरा, पाकिस्तान भूखा, पाकिस्तान भूखा ही रहता है, प्यासा प्यासा, ठीक है, वैसे पी। अब कुछ लोगों को जल्दी ये मची रहती है ना कि यार क्या समझा रहा है, हमें नहीं समझना, हमें क्वेश्चन समझाओ, ठीक है। क्वेश्चन एक एक करवाने की बात करी थी, वो करो, ठीक है गाइस। हम क्वेश्चन पे ही आते हैं और पहला क्वेश्चन आपके भी बुक में यही होगा, ये क्या है? ये होता है ट्रायंगल ट्रायंगल, इसको ट्रायंगल पढ़ते हैं, ट्रायंगल ए बी सी। कोई भी एक ट्रायंगल है उसका नाम ए बी सी है, इसका मतलब है B is a right angle और A B is a twenty four दे रखा है, या और बी सी सेवन और ए सी ए। तो देखो गाइस, अगर पेपर में लिखना है ना तो सबसे पहले लिख देना गिवन। गिवन क्या क्या दे रखा है, बी राइट एंगल है, ये पूरा लिख देना है ऐसे वैसे, ठीक है, आप समझ लो समझने के लिए। और गिवन में क्या दे रखा है, A B is equal twenty four centimetre, इतना तो पता ही होगा, B C is equal to seven centimetre, ठीक है, B is a right angle, ठीक है, राइट एंगल जो भी है एंगल, ठीक है। उसके बाद अब देखो गाइस, अब यहाँ पे क्या देखा हमें ट्रायंगल क्या है ए बी सी। मान लो गाइस एक ट्रायंगल बना दिया हमने, ठीक है, ट्रायंगल ऐसा बनाना है कि इससे रिलेटेड हो, ठीक है, तो एक ट्रायंगल बना दिया हमने, ठीक है। अब उसमें क्या हो जाना चाहिए, B right angle, B right right angle क्या होता है, बी ए हो गया, ठीक है, ये वाली साइड ये हो गया बी राइट एंगल, यानी बी बी का क्या दे रखा है ए, ये हो गया ए और ये हो गया बाकी बचा हुआ सी, बाकी दो साइड बचे वो यही होगा ना, ए बी सी यही बनता है ना, ठीक है। तो बी राइट एंगल हो गया, राइट एंगल का मतलब 90 डिग्री, राइट एंगल का मतलब ऑलवेज याद रखना ये वाले 90 डिग्री हो गई तो 90 डिग्री ऑलवेज परपेंडिकुलर होता है, यहाँ अभी बताया मैंने परपेंडिकुलर होता है 90 डिग्री, ठीक है। तो ये 90 डिग्री तो हमें पता चल गया 90 डिग्री है, और इसके सामने वाला हाइपोटेनस बताया था, ये देखो यहाँ बताया था, ठीक है। और नीचे वाला ऑलवेज बचा हुआ बेस हो गया, कभी भी परपेंडिकुलर के नीचे वाला बेस होगा, और जो सबसे बड़ी साइड होगी वो हाइपोटेनस होती है, सबसे बड़ी साइड हाइपोटेनस होती है, ओके। अब क्या दे रखा है यहाँ पे, ए बी ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर, तो ए और बी ये हो गया ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर, और बी सी क्या हो गया, ये हो गया बी सी नीचे वाला, ये हो गया सेवन सेंटीमीटर। बचा ये साइड, ये साइड निकालो, फाइंड करने के लिए ए सी बोल रखा है, तो देखो ए सी है, इसी को तो फाइंड करना है, समझ में आई, ए सी को फाइंड करना है ना, आ, ज्यादा वैसे कर दिया कोई दिक्कत नहीं। अब देखो एसी निकालना है, एसी निकालना है, एसी इज इक्वल टू में ए बी स्क्वायर माइनस में बी सी स्क्वायर, ठीक है। यार पहले ही बताया था मैंने माइनस नहीं आएगा प्लस, क्योंकि हमारा फॉर्मूला क्या पता है पाइथागोरस का, यहाँ रीजन दे देना किस फॉर्मूले से यूज करा है, H is equal to P square plus में बी स्क्वायर। यही तो मैंने बताया था कि कभी भी हाइपोटेनस निकलेगा, ये हाइपोटेनस साइड निकालना है ना ए सी, यही तो निकालना है हमें, फाइंड यही तो करना है, दो साइड तो हमें गिवन दी रहे चौबीस और सात, ठीक है। तो यहाँ फॉर्मूला लगाया, ठीक है, और राइटिंग पे थोड़ा जल्दी जल्दी में करना पड़ रहा है, ठीक है। उसके बाद देखो ए सी यहाँ हो गया, यहाँ कभी भी स्क्वायर जाता है तो रूट में आता है, बताया था ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर, यहाँ बताया था ना, यहाँ पे बताया था मैंने, याद करो ये तीनों फॉर्मूला है, लेकिन एच निकलेगा तो ऑलवेज पॉजिटिव, पी और बी परपेंडिकुलर और बेस जब भी निकालेंगे माइनस माइनस रहेगा बीच में, ठीक है, समझ में आया। और यहाँ पे अभी फॉर्मूला बताया था एच इक्वल टू रूट में, जब भी स्क्वायर इधर जाएगा तो रूट में आ जाएगा, आ जाएगा, घबराना नहीं है रूट में जाने से, ये रूट में चला गया कोई दिक्कत नहीं। एसी है, ए बी, ए बी की वैल्यू क्या दी गई थी हमें, ए बी की वैल्यू दी थी चौबीस और बी सी की सात, तो ए बी की वैल्यू चौबीस हो गई और बी सी की सात हो गई, ठीक है। चौबीस का स्क्वायर कितना होता है, चौबीस को चौबीस से मल्टीप्लाई करोगे तो पता नहीं गाइज वीडियो कैसे बंद हो गई। चौबीस का स्क्वायर क्या होता है गाइज, यहाँ बताया था ना ए बी दे रखा हमें। देखो क्वेश्चन में ही दे रखा है ए बी की वैल्यू चौबीस और बी सी की सात। तो ए बी की वैल्यू क्या होगी? पांच सौ छिहत्तर। चौबीस का चौबीस से मल्टीप्लाई करोगे पांच सौ छिहत्तर, सात को सात से करोगे उनचास। इन दोनों को प्लस कर दो पहले, आया कितना? छह सौ पच्चीस। ये रूट में छह सौ, रूट को हटाने के लिए छह सौ पच्चीस का क्या रूट होता है? रूट है तो लिख दो, नहीं है तो रहने दो, भाई वही आंसर हो जाएगा। तो छह सौ पच्चीस का रूट होता है पच्चीस। पच्चीस को पच्चीस से मल्टीप्लाई करेंगे छह सौ पच्चीस आएगा, ये हो गया आंसर। और एसी निकल गया हमारा, एसी फाइंड कर रहे थे ना, एसी निकल गया। अब देखो हमारे पास पहले से ही पी और बी था, बी हमारा कितना था सात और पी हमारा था चौबीस, और अब एच भी आ गया है पच्चीस आ गया है ना। अब देखो गाइस क्या बोला, कोई भी साइन दे दे, थीटा की जगह ए दे दे, बी दे दे, साइन की वैल्यू वही पी अपॉन एच ही रहेगा। पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा, ठीक है। तो पी की वैल्यू ये थी, एच की वैल्यू आ गई पच्चीस, तो कितना हो गया चौबीस बटे में सात, नहीं कट रहा तो रहने दो, यही आंसर हो गया। अब कॉस का पूछ दे, कॉस का बी अपॉन एच होता है, तो बी की वैल्यू सात हो गई और उसका मतलब पच्चीस हो गया, नहीं कट रहा तो ये सब आंसर। अब छह पूछ ले, चाहे sine cos tan cot, formula पता है आपको, ये छह है, ठीक है। ये P upon B, B upon B, B upon H, P upon B, इनको याद करने का तरीका बताया था, पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा, ठीक है। एच एच, इसको बीच से ऐसे काट दो, फर्स्ट फर्स्ट वर्ड लेके, ये पहले का हो गया साइन का, कॉस का और टेन का, वापिस में इनको रिवर्स कर दो तो कॉस एक्स सेक और कॉट का हो गया, ठीक है। कितना आसान है। 8.1 जो भी एक्सरसाइज है ना आपका इन्हीं फॉर्मूले पे आसानी से हो जाएगा।